नाशपाती एक मौसमी फल है। इसका वैज्ञानिक नाम पायरस है और इंग्लिश में इसे पियर कहते हैं। नाशपाती को सेहत के लिए काफ़ी अच्छा माना जाता है। असल में आयुर्वेदिक गुणों से भरपूर है नाशपाती। आपको बता दें कि नाशपाती में vitamin C, vitamin B complex के खनिज, पोटेशियम, फेनोलिक यौगिक, फोलेट, फाइबर, कॉपर, मैंगनीज, मैग्नीशियम के साथ ही साथ कार्बनिक यौगिक भी पाए जाते हैं। इतना ही नहीं, इसमें फाइबर की अधिकांश मात्रा पेक्टिन के रूप में होती है, जो कोलेस्ट्रॉल को कम करने और हृदय रोग के जोखिम से बचाने में मददगार हो सकती है। नाशपाती में कैलोरी की मात्रा भी काफ़ी कम पाई जाती है, जो वज़न को कम करने में मदद कर सकती है। तो चलिए आज हम आपको नाशपाती खाने के फ़ायदे बताते हैं। नाशपाती खाने के फ़ायदे। नंबर एक, हड्डियों के लिए, यानी नाशपाती को हड्डियों के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद माना जाता है। इसे कैल्शियम का अच्छा सोर्स माना जाता है। कैल्शियम हड्डी को मजबूत बनाने में मदद करता है। हड्डियों को कमज़ोर होने से बचाने के लिए नाशपाती का सेवन कर सकते हैं। नंबर दो, एनीमिया के लिए, यानी नाशपाती को आयरन का अच्छा सोर्स माना जाता है। जिन लोगों में हीमोग्लोबिन की कमी है, उन्हें नाशपाती का सेवन करना चाहिए। ये एनीमिया की कमी को पूरा करने में मदद कर सकती है। नंबर तीन, एनर्जी के लिए, यानी शरीर में एनर्जी की कमी महसूस करते हैं तो आप नाशपाती का सेवन करें। नाशपाती में पाए जाने वाले पोषक तत्व एनर्जी को बूस्ट करने में मदद माने जाते हैं। इतना ही नहीं, ये त्वचा को भी स्वस्थ रखने में मदद कर सकते हैं। नंबर चार, मोटापा के लिए, यानी मोटापा आज के समय की एक गंभीर समस्या में से एक है। बढ़े हुए वजन से परेशान हैं तो नाशपाती को डाइट में शामिल करें। नाशपाती में पाए जाने वाले तत्व वजन को कम करने में मदद कर सकते हैं। नंबर पाँच, पाचन के लिए, यानी नाशपाती को फाइबर का अच्छा सोर्स माना जाता है। नाशपाती के सेवन से पाचन तंत्र को बेहतर बनाया जा सकता है। जो लोग पाचन की समस्या से परेशान रहते हैं, उनके लिए नाशपाती का सेवन करना काफ़ी फायदेमंद हो सकता है। नंबर छः, डायबिटीज़ के लिए, यानी डायबिटीज़ के मरीजों के लिए फ़ायदेमंद है नाशपाती का सेवन। नाशपाती में फाइबर और एंटी डायबिटिक गुण मौजूद होता है, जो डायबिटीज़ की समस्या को कम करने में मदद कर सकता है। तो दोस्तों, ये थे कुछ फ़ायदा जो नाशपाती खाने से होता है। आप ज़रूर इसका सेवन करें और इन सारे फ़ायदों का आ, हम आप आपके जिस्म में लाएं ताकि आप भी एक स्वस्थ व्यक्ति के जैसे जो है महसूस कर पाएँ। तो दोस्तों, वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ कि आपको जो है किस टाइप का वीडियो पसंद आता है और कौन सा वीडियो आपको चाहिए ताकि मैं वो वीडियो आपके लिए बना सकूं। Thank you.